हलो फ्रेंड्स वेलकम टो गीता किनु डॉट कॉम में आपका स्वागत है आज हम कोई रेसिपी नहीं बना रहे हैं आज हम सिर्फ डिसक्स करेंगे बेकिंग सोडा और बेकिंग पाउडर के बारे में क्योंकि बहुत दोगों को इसके बारे में कन्फिूजन होता है कि कौन सा baking soda है, कौन सा baking powder है और हमें कहाँ पर baking soda यूज करना चाहिए, कहाँ पर baking powder यूज करना चाहिए तो इसी confusion को आज मैं दूर करने वाली हूँ और इसे दूर करने से पहले अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप प्लीज इसे सब्सक्राइब करने के बाद आपको एक बेल आइकन दिखाए देगा जिसे आपको ज़रूर क्लिक करना है ताकि मेरी आने वाली लेटेस वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले पहुँचे और आप मेरी वीडियो को सबसे पहले देख पाए तो आईए स्टार्ट करते हैं बेकिंग पाउडर और बेकिंग सोडा को पहचानने के लिए सबसे पहले हमें उसके कलर को देखना पड़ेगा देखते हैं ये देखी दोनों का कलर वाइट है पहचानना बहुत मुश्किल है कि कौन सा बेकिंग सोडा है कौन सा बेकिंग पाउडर है क्या आप पहचान पा रहे हैं बिल्कुल भी नहीं, कोई भी नहीं पहचान सकता है इसे देखकर, तो हम इसे पहचानने के लिए इसका टेक्चर देखेंगे, टेक्चर के लिए हमें इसे हाथ में लेना पड़ेगा, हाथ में हम इसे देखेंगे, ये देखेंगे, ये कुछ दानेदार सा फील हो रहा है, जै अब हम बेकिंग पाउडर को चेक करते हैं अब जब बेकिंग पाउडर को हाथ में लेते हैं तो यह बिल्कुल स्मूध होता है बहुत ही चिकना होता है बहुत ही फाइन पाउडर है बिल्कुल आपको यह कुछ-कुछ कौन फ्लार की तरह लगता है तो आपको हाथ में लेने स पता चल जाएगा कि कौन सा बेकिंग सोडा है और कौन सा बेकिंग पाउडर है तो इसके टेक्च्चर को देखकर आप बता सकते हैं कि कौन सा बेकिंग पाउडर है और कौन सा बेकिंग सोडा है आप देखेंगे इसका टेस्ट कैसा होता है तो इसका टेस्ट भी मैं आपको बता देती हूं कैसा होता है बेकिंग सोडा अलकलाइन होता है इसका टेस्ट बिल्कुल भी अच्छा नहीं होता है अगर आप इसे चक कर देखेंगे तो आपको इसका टेस्ट बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा और अगर आप baking powder को टेस्ट करके देखेंगे तो ये बिल्कुल neutral होता है इसका कोई टेस्ट नहीं है इसलिए अगर आपके खाने में soda ज्यादा डल जाए तो खाने का टेस्ट बिल्कुल बेकार हो जाता है अगर बेकिंग पाउडर थोड़ा सा ज्यादा डल जाए तो आपको पता भी नहीं चलेगा तो इसलिए हम बेकिंग सोडा का इस्तमाल कम करते हैं और बेकिंग पाउडर को ज्यादा यूज़ करते हैं अब हम इसके बारे में जानेंगे कि इसे कैसे यूज करते हैं, क्यों यूज करते हैं, तो सबसे पहले हम बेकिंग सोडा की बात करेंगे, बेकिंग सोडा को हम यूज करते हैं, जब हमें इंस्टेंटली किसी चीज को फुलाना होता है, वो मैदा हो, सूजी हो, तो इसे फुल कि अधिन ऊक्रम देया झांतों करो। या च्छान दीजिशों करता है वि हुर्षितマ सब्सक्राइब करम करें रियाक्टकारीब सब्सक्राइब कर tari Carl जैसे ही फूलता है आपका मैदा साथ में फूल जाता है आप इस न्पिक्शुर को देड़ तक नहीं राकते हैं क्योंकि अगर Bables बैठ जाएंगे तो आपका मैदा बिल्कुल भी नहीं फूलेगा पर ऐसा bacon powder के साथ बिल्कुल नहीं होता है क्योंकि baking powder में आल्लेडी acid होता है हमें इसमें कोई भी acid डालने की जरुवत नहीं है इसे मैदा को फुलाने के लिए सिर्फ moisture चाहिए होता है पानी चाहिए होता है तो हम जब भी इसे use करते हैं तो हम पानी का इस्तमाल करते हैं और जब मैदा को हम पानी के साथ गूनते हैं बेकिंग पाउडर के साथ गूनते ह करने, लारे सीरह मसंसे रहें हो करने, और करने के बाद यह करबन DNC करता है किविक एए से टाइम लगता है कार्बन डाइकसाइड को रिलीज करने में और बैकिंघ सॉड़ा को आप तब यूज करते हैं जब आपको तो उसी टाइम कोई चीज बनानी होती है, क्योंकि इसमें बिल्कुल भी आपको टाइम नहीं लगता है, बेकिंग सोडा तभी यूज करते हैं, जब आपको बिल्कुल इस बैटर को रख दिया, तो आपका जो मैदा है वो बिल्कुल भी नहीं फूलेगा, और बेकिंग पाउ पाउडर उन चीजों में इस्तमाल होता है, जहां पे हमें ब्राउनिंग चाहिए होती है, जैसे बिस्किट हो गए, केक हो गया, और पेस्ट्री हो गई, भटूरे हो गए, तो इन चीजों में हम बेकिंग पाउडर को इस्तमाल करते हैं, क्योंकि इसमें हाई फ्लेम पे कु आ हुकांने म ơi सब तो नीमम सब्सक्राइब भी स्धिया निया यूझा जाता है और जब जो व्फूलाने के साथ आपके जो ब्राउनिंग भी देता है साथ कभी कभी हम क्या करते के ज़ंगर आपने देखा हँ होगा कि हम बेकिंग सोडा और बेकिंग पावडर दोनों का इस्तमाल करते हैं तो ऐसी कई चीजन पर हम दोनों का इस्तमाल करते हैं ताकि जो हमारा reaction है वो और जल्दी हो सके हलो अब हम बात करेंगे इनके chemical reaction की ये किस तरीके से react करते हैं तो आप ये chart देख सकते हैं जिसमें दिखाया गया है कि बेकिंग सोडा जब भी दही के साथ निम्बू के साथ या विनेगर के साथ किसी भी खटी चीज के साथ रियक्ट करता है तो कार्बन डायोकसाइड रिलीज करता है पर बेकिंग पाउडर में ऐसा नहीं है क्योंकि इसमें अल्रेडी एसिड होता है तो अब हम बात करेंगे इसकी क्वांटिटी की तो जब भी आप 1 फॉर्थ टीस्पून सोडा यूज करते हैं अगर उसको रिप्लेस कर रहे हैं तो आपको 1 टीस्पून बेकिंग पाउडर लेना है यानि कि जो रेश्यो है वो 1 इस टू 4 का रेश्यो है अगर एक चमच सोडा आप यूज करते हैं तो आपको 4 चमच बेकिंग पाउडर यूज करना है तो ये थी हमारे जो डिफरेंस मैंने बताया आपको बेकिंग सोडा और बेकिंग पाउडर के बारे में तो अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज मेरे वीडियो क कुछ जादा से जादा शियर करें